इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी pdf फाइल से किसी भी इमेज या डॉक्यूमेंट को अलग कैसे कर सकते हैं, यानी उसको कैसे हटा सकते हैं, यानी उसको इमेज में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जो pdf फाइल का प्रिंट निकलवाना चाहते हैं, परंतु pdf फाइल को प्रिंट करने में बहुत सारे प्रॉब्लम आते रहता है। सो हेलो गाइज, मेरा नाम है चितरंजन, आप देख रहे हैं Technical Sahara चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक से वीडियोज लाते रहता हूं। और हो सके तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। अगर आप किसी भी pdf फाइल को इमेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं, यानी pdf फाइल से किसी भी इमेज या डॉक्यूमेंट को अलग अलग करना चाहते हैं, उसके लिए आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको CamScanner एप्लीकेशन को सर्च करके इंस्टॉल कर लेना है। इस एप्लीकेशन को हम पहले से इंस्टॉल करके रखे हुए हैं, तो चलिए ओपन करते हैं। जैसे ही ओपन कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको ऊपर थ्री डॉट के लाइन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको थर्ड नंबर में इंपोर्ट pdf का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपके डिवाइस या मेमोरी कार्ड में जितने भी pdf फाइल रहेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ से जिस भी pdf फाइल को तोड़ना चाहते हैं, उसको इमेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं, आपको उस pdf फाइल को सिलेक्ट कर देना है। pdf फाइल को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे इंपोर्ट pdf का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस इंपोर्ट pdf फाइल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा कुछ ही देर में आपके उस pdf फाइल में जितने भी पेज रहेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा पेज अलग अलग हो चुका है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं उस पेज को अपने gallery में सेव करें तो आपको सबसे नीचे दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे ऊपर यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आप अपने पेज का कलर किस तरह का रखना चाहते हैं। अगर आप ओरिजिनल अपने पेज का कलर रखना चाहते हैं तो आपको यहाँ से ओरिजिनल सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद अगर मान लीजिए आपके pdf फाइल के पेज में अगर कोई बैकग्राउंड है, अगर उसको हटाना चाहते हैं तो आपको इस ऑटो क्रॉप पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ऊपर इंपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा कुछ ही देर में ये इंपोर्ट हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा इमेज इंपोर्ट हो चुका है। ये इमेज अभी सिर्फ इस एप्लीकेशन में ही सेव हुआ है। अगर आप चाहते हैं इस इमेज को अपने gallery में सेव करें तो सबसे पहले आपको इस इमेज पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। जैसे ही लॉन्ग प्रेस करके रखिएगा उसके बाद वो इमेज सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप जितने भी इमेज को सिलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे सेव टू gallery का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस सेव टू gallery पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव टू gallery पर क्लिक कीजिएगा आपका इमेज आपके gallery में सेव हो जाएगा। उसके बाद आप आसानी से आप अपने इमेज को जहाँ कहीं भी यूज करना चाहते हैं आसानी से यूज कर सकते हैं।